अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने theorem करना है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है हमारे पास। Theorem हमारे पास क्या कहता है? Theorem कहता है कि आपके पास दो integers Given है a and b, और इसमें से ये दोनों जो है वो नॉट इक्वल्स टू zero है, ठीक है ना। तो अगर कहते हैं नॉट इक्वल्स टू zero है तो इनके अगेंस्ट कोई integers एग्जिस्ट करता है x and y, और कहते हैं सच दैट कहते हैं आपके पास रिजल्ट क्या आता है कि ए और बी का जो gcd है वो किसके इक्वल है, ये दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन के इक्वल है, यानी कि a x plus b y. ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, हम पिछले तमाम theorems में हम कहते तकरीबन यूज़ करते रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन हमने अभी तक कहते इस कहते रिजल्ट का हमने प्रूफ नहीं किया था, तो आज हम वही कर, करने लगे हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम प्रूफ की तरफ चलते हैं। चलिए जी, अब जो है प्रूफ की तरफ चलते हैं। प्रूफ जो है कहते हैं मैंने जो चीज़ प्रूफ करनी है उसको मैंने ऊपर हाईलाइट करके लिख लिया है भाई, कि कहते हैं इसको मैंने प्रूफ करना है ताकि मुझे भूले ना। G C D of A comma B is equal to A x plus B Y. अच्छा चलिए प्रूफ की तरफ चलते हैं। प्रूफ करने से पहले सबसे पहले तो हम एक सेट बनाते हैं, ठीक है ना। सेट हम क्या लेते हैं, लेट एस, ठीक है ना। हम ये सिंपल कहते हैं, पीछे भी हम एस ही सेट लेते रहे, let S be the set, ठीक है ना। आपके पास एक सेट है ऑफ पॉजिटिव integers, ठीक है ना, पॉजिटिव integers का सेट है ऑफ द फॉर्म किस तरह का है, ठीक है, वो भी आपको कहते हुए दिखाती हूँ। Of the form S is equals to आपके पास कुछ लीनियर कॉम्बिनेशंस की फॉर्म में a u plus b v such that, ठीक है ना। और ये a u plus b v कहते हैं आप कंडीशन पे अप्लाई करते हैं, ये जो है कहते हैं a u plus b v जो है आपके पास क्या है, ये ग्रेटर देन zero है, ठीक है ना। और मज़ीद हम बात करें तो आपके पास यू और वी जो है वो भी integers से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है ना। क्या कर रहे हैं, you and we जो है वो भी ऑल्सो integers से बिलोंग कर रहे हैं। तो ये आपके पास जो एक कहते हैं सेट हमने एस बना दिया। और लीनियर ये जो a u plus b v है ये भी कहते हैं आपके पास क्या है, इंटीजर ही है, ठीक है ना। आप कहते हैं दो integers को मल्टीप्लाई करें, सपोज मैं two into three plus four into five, ये सारे के सारे क्या है integers है, इनको कहते हैं मैं मल्टीप्लाई करूँ प्लस करूँ आपके पास आंसर ट्वेंटी सिक्स आता है, तो ये भी एक इंटीजर ही है, ठीक है ना। तो इस तरह हो जाएगा। अब सबसे पहले तो मैंने आगे कहते हैं कुछ भी करते करने से पहले मैं तो ये शो करना है कि जो सेट एस हमने कंसीडर कर लिया है ये खाली तो नहीं है कहीं, ठीक है ना। तो इसको कहते हैं हम प्रूफ करेंगे कि ये बिल्कुल भी खाली नहीं है। तो उसको कहते हैं प्रूफ करने के लिए नोटिस दैट हम लोग कहते हैं अ, सबसे पहले इसको प्रूफ करते हैं ये नॉट एम्प्टी है। Notice first that S is not empty, ठीक है ना, एस इज नॉट एम्प्टी, ये एम्प्टी नहीं है आपका। If a is not equal to zero, ठीक है ना, अगर क्योंकि कंडीशंस तो दोनों पे लगी हुई थी कि ए जो है वो भी zero के इक्वल नहीं है, बी भी जो, बी जो है वो भी zero के इक्वल नहीं, तो हमने एक कंडीशन उठाई a is not equal to zero, उसको लेकर चलते देन द इंटीजर, ठीक है ना, आपके पास जो इंटीजर है ए का मॉड वो किसके इक्वल है, जाहिर सी बात है कहते हमने जो एलिमेंट ए उठाया वो इससे उठाया है ऐसे इंटीजर से, तो वो कहते वो भी जो है वो कहते वो इस लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म में होगा a u plus b v. और इस लीनियर कॉम्बिनेशन से अगर हमने ए का मोड निकाला तो हम कैसे निकालेंगे, हम इस टर्म को ख़त्म करेंगे, ठीक है ना, तभी कहते हैं कुछ इस टर्म में से बचेगा, फिर इस टर्म में से भी हम कुछ ख़त्म करेंगे। अच्छा इस टर्म को हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, बी तो zero के इक्वल है नहीं, तो वी को हम zero कर देते हैं, ये ले, ठीक है, मैं बी को वी को इधर zero कर देती हूँ, ठीक है। तो आपके पास जो ए का मोड किसके इक्वल हो जाएगा, ए यू के।
ठीक है ना। अच्छा, अब ए का मॉड ए यू के इक्वल कब होगा, जब कहते हैं, ये कहते हैं कब होगा, जब लाइज इन एस, ये कहते हैं एस में तब लाई करेगा जब वी चूज, जब जो है आपके पास यू जो है वो आपके पास या तो वन होगा या फिर आपके पास क्या होगा, माइनस वन होगा। इधर बीच में और डाल दें, ठीक है ना। U is equals to one और u is equals to minus one. आप इधर u is equals to one put करें या u is equals to minus one put करें तो आपके पास जो है वो कहते हैं माइनस ए या प्लस ए आ जाएगा, जो कि मॉड की वैल्यू है, ए की मॉड की, ठीक है ना। तो इसका मतलब है ये एस से बिलोंग कर देता है, ठीक है ना। और कहते हैं ए का मॉड जो है, मॉड जो है वो तो ऑलवेज पॉजिटिव ही होता है, ठीक है ना। चले अब कहते हैं जो बातें मैंने अभी बोली हैं उनको मैं लिख देती हूँ अंग्रेजी में, ठीक है ना। Along as a is positive, इसको हमने पॉजिटिव तो प्रूव कर लिया, ठीक है ना, और नेगेटिव, ठीक है ना, या तो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो आपके पास, कहते हैं इसका मतलब ये हुआ कि कहते हैं ए तो एस से बिलोंग कर रहा है, ठीक है ना, हमने प्रूव कर दिया ए एस से बिलोंग कर रहा है। अगर एक एलिमेंट भी एस से बिलोंग कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि एस तो नॉन एम्प्टी है। एस अगर नॉन एम्प्टी है तो कहते हैं आपको number theory की सबसे पहली डेफिनेशन पढ़ाई गई थी वेल ऑर्डरिंग प्रॉपर्टी, तो वही हम लगाएंगे, वो भी हम अक्सर theorem में यूज़ कर रहे होते हैं। बाय वेल ऑर्डरिंग प्रॉपर्टी में इसको कहते हैं डब्ल्यू ओ पी से लिख देती हूँ, वेल ऑर्डरिंग प्रॉपर्टी कहते हैं तो क्या होगा, एस के पास कोई ना कोई लीस्ट कहते हैं पॉजिटिव integers लाजमी बात है कि होगा, has a least positive integer, ठीक है। अगर लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर इसके पास है तो जाहिर सी बात है हमें वो भी कहते देखना पड़ेगा। हम उस लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर को हम क्या कहते हैं, वो डी है, ठीक है ना, implies that let it be D. और डी हमने अभी क्या कहा है, d is the least positive integer, यानी कि इससे छोटा कोई एलिमेंट आपके पास एस में नहीं है, पॉजिटिव एलिमेंट नहीं है, ठीक है ना। तो मस्ट बी कहते हैं, अब जो है हम कहते हैं इसकी फॉर्म जो है वो किस तरह की कहते हैं, जाहिर सी बात है डी जो है वो कहते हैं एस वाले सेट से बिलोंग कर रहा था और एस वाले सेट में लीनियर कम्बिनेशन फॉर्म में था, तो इसका मतलब है कि कहते हैं हम जो है इसको कहते हैं उसी फॉर्म में लिख देते हैं, must be of the form, किस तरह की फॉर्म में होगा, d is equals to linear combination of a and x का, a और b का लीनियर कम्बिनेशन होगा, जबकि x और y जो आपके पास क्या हो, कोई integers हो, ठीक है ना, आपके पास कोई भी integers हो सकते हैं x एंड y, ठीक है। अच्छा फिर जो है, और ये जो x एंड y हम ये भी लिख देते हैं भाई, कहते हैं ये लाजमी कहते हैं, जाहिर सी बात है आपको एक एक बात बतानी होती है एग्जामिनर को कि भाई ये भी है ये भी है। अच्छा ये ले, इसको हम स्टार का नेम दे देते हैं। अब आपने ये प्रूव करना है कि जो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर है ये gcd है कि नहीं है, ठीक है। इसको gcd प्रूव करने के लिए हमें वही gcd की तीन कंडीशंस के gcd जो है वो ग्रेटर देन zero था, gcd divides a, gcd divides b, फिर तीसरी कंडीशन थी c divides a, c divides b, वो कंडीशंस अभी मैं साइड पे लिख देती हूँ, ठीक है। फिर उनको लेकर हम जो चलते हैं फिर कहते हैं सारा कुछ हम करते हैं, ठीक है।
मैंने ये लिख दी है सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ जो gcd की थी, ताकि कहते हैं हम इनको देखकर आगे चलें, ठीक है ना, क्योंकि हमें बार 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 इनको रिवाइज़ करने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अच्छा तो कहते हैं इनको आपने बल्कि याद भी कर लेना, ठीक है। अब कहते हैं हमने प्रूव करना है gcd is greater than zero, gcd divides a, gcd divides b and c divides a, कहते हैं c divides b and then c divides d। तो इन सब प्रॉपर्टीज़ को हम बड़े तरतीब से हम कहते करते हैं। हमने कहते प्रूव करना है, मैंने ये भी लिख दिया ना, prove, we prove that d is the gcd of a and b। सबसे पहले तो d is greater than zero, इसमें तो कोई शक नहीं है। डी कहते हैं किस सेट से बिलोंग कर रहा था, एस से, और एस में हमने लिए ही ऐसे एलिमेंट्स थे जो कि पॉजिटिव थे, ग्रेटर देन ज़ीरो थे, ये तो ऑलवेज ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। Second property d divides a d divides b, इसको हमें थोड़ा सा प्रूव करना पड़ेगा। हम लेट कर लेते हैं कि जो gcd है वो लेस होगा या कहते हैं इक्वल होगा ए से, ठीक है ना। gcd कहते हैं एक कहते हैं ग्रेटर नहीं हो सकता, कहते हैं जिन दो एलिमेंट्स का gcd होता है ना, जैसे कहते हैं सपोज, अ, कहते हैं फोर और सिक्स का gcd है तो वो कहते हैं टू है, टू कहते हैं इस, कहते हैं इन, इन दोनों एलिमेंट्स से लेस है, या फिर ये भी हो सकता है कि वो इन, कहते हैं इनमें से किसी एक के लेस भी हो, कहते हैं इक्वल भी हो, ठीक है ना। अच्छा चले आगे चलते हैं। अब डी जो है वो less than equals to a है, देन हम इधर क्या यूज़ कर रहे हैं, देन बाय डिवीजन एल्गोरिथम, ठीक है, डिवीजन एल्गोरिथम यूज़ करते हैं। अब याद करें डिवीजन एल्गोरिथम क्या था, उसमें हमने क्या किया था, डिवीजन एल्गोरिथम के मुताबिक आपके पास कुछ यूनिक integers आपके पास बिलोंग करते थे, देयर एग्जिस्ट यूनिक integers, ठीक है ना। कौन से integers हम ले रहे थे, क्वोशेंट एंड रिमाइंडर, ठीक है ना, यूनिक integers, uh, Q and R, ठीक है ना, सच दैट क्या होगा आपके पास, किस तरह की क्वेश्चन दे रहा था division algorithm, a is equals to b q plus r, ठीक है, इस तरह की क्वेश्चन थी। बट इधर जो है हम एक चीज़ कहते हैं हम, अ, डिफरेंट लेंगे, इधर जो है हम लोग कहते हैं क्या लेंगे, ए और डी को डिवाइड करेंगे, ठीक है ना, किसको डिवाइड करेंगे, ए और डी को। तो इधर हम बी की जगह पे क्या लेंगे, डी, ठीक है ना, is equal to d q plus r. अब ऐसा करते हैं हम ज़रा रिमाइंडर को कहते हैं दूसरी तरफ ले जाते हैं और हम जो है रिमाइंडर के बारे में थोड़ी सी कहते हैं कोई उल्ट पुल्ट बातें करेंगे, उसको पसंद नहीं आएगी, फिर हम कहते हैं कुछ कहते हैं निकालेंगे रिजल्ट भी, ठीक है। रिमाइंडर है क्या, वैसे तो कहते हैं रिमाइंडर खुद पे कंडीशंस भी लगाता है कि मैं जो हूँ ग्रेटर देन या इक्वल्स टू ज़ीरो हूँ या फिर लेस देन जो हूँ डिविडेंड डिवाइजर है आई थिंक, ठीक है ना, तो उससे लेस हूँ, तो डिवाइजर इधर डी है, तो रिमाइंडर नहीं है बता दिया हमें। तो अब जो है हम रिमाइंडर को कहते हैं अलग कर लेते हैं, रिमाइंडर के लिए क्वेश्चन बना लेते हैं, ए माइनस कहते हैं डी क्यू को दूसरी तरफ जाएगा माइनस डी क्यू हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है डी की वैल्यू हमने ऊपर, अ, लेट की थी, वो कहते हैं लीनियर कॉम्बिनेशन के इक्वल थी, वो भी हम इधर पुट कर देते हैं। हर चीज़ हम यूज़ करेंगे, d is equal to a x plus b y into q, ठीक है। मज़ीद हम कर लेते हैं, इसको खोल लें आप लोग, ए माइनस A x cube minus b y cube, ठीक है ना। मज़ीद अब क्या करें, कोई कॉमन शॉमन लें, इधर से हम क्या ले लेते हैं, ए कॉमन ले लेते हैं। ज़ाहिर सी बात है हम इसको लीनियर कॉम्बिनेशन शो करने की कोशिश करते हैं ताकि हम कहते हैं इसको भी ना घुसेड़ देंगे एस सेट में, ठीक है ना, ये भी जो है ना एस सेट से बिलोंग करता है, लेकिन एस को थोड़ा सा बुरा लगेगा, ठीक है। तो देखें ए कॉमन लेते हैं हम लोग वन माइनस एक्स क्यू, ठीक है ना, minus b into y cube, ठीक है। ये माइनस को बल्कि अंदर ले जाए आप कहते हैं बाहर, क्योंकि लीनियर कॉम्बिनेशन हम पॉजिटिव फॉर्म में ले रहे हैं। उसके बाद जो है हम लोग क्या करते हैं, अच्छा उसके बाद हम हम क्या करते हैं, ये वन माइनस एक्स क्यू जो है integers को मल्टीप्लाई करो सब्ट्रैक्ट करो इंटीजर आता है, माइनस वाई क्यू इंटीजर है, तो हम इसकी जगह क्या इस तरह लिख सकते हैं कि remainder is equals to a into u naught plus b into v naught, ठीक है। आपके पास रिमाइंडर आ गया भाई, कहते हैं आ गया वो लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म में, ठीक है। तो लीनियर कॉम्बिनेशन वाले तो एलिमेंट्स एस से बिलोंग कर रहे हैं, तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि आर जो है या तो कहते हैं ज़ीरो से बड़ा है, ठीक है ना, तो कहते हैं या फिर ज़ीरो के इक्वल है, ठीक है ना, इस पे यही कहते हैं कंडीशन लग सकती है। इसका मतलब ये हुआ कि एस से जो बिलोंग कर रहा है इसका मतलब ये आर ग्रेटर देन ज़ीरो, ठीक है। लेकिन अगर आप कहते हैं बिल्कुल स्टार्ट पे जाएं और उधर आपको पता चलेगा आर ने कहा था कि भाई मैं डी से छोटा हूँ, ठीक है ना, but r is less than d, r क्या है, लेस देन डी है, ठीक है, सो दैट अच्छा लेकिन डी कहता था कि डी जो है कहते वो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर था, हमने वेल ऑर्डरिंग प्रॉपर्टी लगाई थी और वेल ऑर्डरिंग प्रॉपर्टी के मुताबिक हमारे पास डी जो था वो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर था, इससे छोटा तो हमारे पास कोई एलिमेंट था ही नहीं, ठीक है ना। इससे छोटा अगर था तो इस इस इंटीजर से अगर कोई छोटा था तो वो ज़ीरो था, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, डी से अगर कोई एलिमेंट छोटा होगा तो वो ज़ीरो होगा। तो हम जो है क्या कह देते हैं, आर जो है वो किसके इक्वल है, तो कहते हैं so that there is only possibility, इधर हमें अंग्रेजी में भी लिखना पड़ेगा, so that only possibility is r is equal to zero, ठीक है ना। आपके पास क्या पॉसिबिलिटी है, r is equal to zero की पॉसिबिलिटी है। दिस गिव्स, अगर r is equal to zero अगर आप पुट करते हैं इस इक्वेशन में, ठीक है ना, डी क्यू प्लस आर वाली इक्वेशन में, तो आपके पास a is equal to कहते हैं वो आ जाता है डी क्यू, ठीक है ना। R is equal to zero implies that a कहते हैं दिस गिव्स, आप बल्कि लिखें दिस गिव्स आपके पास क्या आ जाती है, a is equal to d cube. अब अगर इधर आप कहते हैं डेफिनेशन ऑफ divisibility लगाएं, ठीक है ना, डेफिनेशन ऑफ divisibility इधर लगाते हैं तो वही कहते हैं क्या उसकी divisibility की इक्वेशन नहीं बन गई। तो इसके मुताबिक क्या ए जो है कहते हैं ये अगर क्यू जो है कोई इंटीजर है तो ए जो है वो डी को डिवाइड्स करेगा कि नहीं, सॉरी डी जो है वो ए को डिवाइड्स करेगा कि नहीं, तो वो करेगा बाय डेफिनेशन ऑफ divisibility. तो इधर से हमारे पास ये प्रूफ हो गया कि डी डिवाइड्स ए, ठीक है। चले जी, आधा मसला तुम्हारा सॉल्व हो गया। डी डिवाइड्स ए, दूसरा हमने क्या प्रूव करना था सेकंड कंडीशन में डी डिवाइड्स बी, तो वो जो है हम कहते हैं मैथमेटिशियन बड़े समझदार हैं, तो हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि सिमिलरली जो हमने ऊपर कर दिया ना भाई वही कहते सारा आपने करना है और आपके पास जो है वही कहते हैं जो आपको रिजल्ट चाहिए वो आ जाएगा।
By a similarly similar argument, ठीक है ना, by a similar argument it can be show that it can be show that d divides b। लो भाई, अब आपके पास सेकंड कंडीशन भी कहते हैं आपके पास डिराइव हो गई, ठीक है ना। थर्ड कंडीशन अब आपने प्रूव करनी है, बड़ी सिंपल सी है, उसको भी हमें इजीली प्रूव कर लेते। चलें जी थर्ड कंडीशन पे चलते हैं। थर्ड कंडीशन के लिए हमने कहा था कि सी को जो है ना हम कहते हैं लेंगे, इंटीजर को उठाएंगे, उसको हम सी ले लेते हैं। लेट सी जो है वो कोई भी कॉमन डिवाइज़र है, ना लीस्ट ना ग्रेटेस्ट, लेकिन कॉमन है, ठीक है ना, common divisor of A and B, ठीक है, common divisor of A and B। अगर ये कहते हैं इनका कॉमन डिवाइजर है तो सी ए को भी डिवाइड करेगा, सी बी को भी डिवाइड करेगा, तो फिर तो ये ले C divides A, C divides B। अच्छा फिर जो है कहते हैं इसका मतलब है ये इनके मल्टीपल्स को भी डिवाइड करेगा, किसी भी इंटीजर के साथ ये मल्टीप्लाई हो जाए तो C divides A x and C divides B y। अब जो है वो कहते हैं इनके लीनियर कॉम्बिनेशन को भी डिवाइड करेगा सी, ठीक है ना, ये हमें पीछे थ्योरम में कर चुके हैं, a x plus b y, और आपके पास a x plus b y किसके इक्वल था, पीछे स्टार इक्वेशन से आप जाएं तो आपको पता चलेगा कि आपके पास ये डी के इक्वल था, तो इधर हमारे पास प्रूफ हो गया सी डिवाइड्स डी। तो हमारे पास तीनों कंडीशन जब प्रूफ हो गई तो इसका मतलब है कि डी जो हमारे पास क्या था, हम इधर कहते लिख देते हैं बाय वन टू थ्री, आपके पास क्या है, it is clear that it is clear that d is equals to gcd of a comma b। ये क्या है इनका है gcd है, और d असल में है किसके इक्वल, इधर हम g कहते हैं d कहते हैं असल में linear combination x plus b y के इक्वल है, तो हम इधर ये भी लिख देते हैं कि gcd of a comma b is equals to a x plus b y। यही चीज़ नहीं प्रूव करनी थी हमने क्या, ये जो मैंने ऊपर कहते हैं नीले रंग से लिख दिया था, यही चीज़ प्रूव कर दी ना हमने, तो यही कहते हैं हमारे पास थ्योरम था जो कि हमने कहते हैं प्रूव किया। इजी सा थ्योरम था, बड़ा इंपॉर्टेंट थ्योरम था।